क्या हाल चाल है मेरे भाइयों और बहनों? आज हम बात करेंगे थ्री इकोनॉमिक्स coach के बारे में, उसके बारे में डिटेल से बताएँगे और Third AC के बारे में भी डिफरेंस बताएँगे। समझ लीजिए आज हम बात करने वाले हैं इकोनॉमिक्स coach के बारे में जो जल्दी लॉन्च हुआ है लगभग छः सात महीना पहले, और Third AC coach के बारे में डिफरेंस बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं थ्री इकोनॉमिक्स coach के बारे में। थ्री इकोनॉमिक्स coach का जो लुक है वो same to same third AC जैसे ही दिखता है। coach का जो लुक है बाहर से की तरफ से आपको same to same third AC जैसा ही दिखता है। अब हम बात करेंगे coach में जो नंबर लिखा हुआ रहता है थ्री इकोनॉमिक्स coach का, वो ई से स्टार्ट होता है, ठीक है, ई वन ई टू ऐसा लिखा रहेगा। और अपना Third AC का तो आपको मालूम है B one B two B three ऐसा लिखा रहता है। तो मैं आपको coach का नंबर की बात बता रहा हूँ। coach का नंबर जो इकोनॉमिक्स का दिखता है वो ई से स्टार्ट होता है। coach के जो ऊपर नंबर रहता है वो ई से स्टार्ट होता है और Third AC का B1 से B2 से B3 से ऐसा स्टार्ट होता है। चलिए और आगे बढ़ लेते हैं और आगे आपको जानकारी देते हैं। चलिए अब इंटीरियर की बात करते हैं। इंटीरियर किस तरह का दिखता है, जैसे ही हम घुसते हैं आप फोटो में देख रहे हैं काफ़ी खूबसूरत है, लाइट कलर का इंटीरियर है। और एक इम्प्रेस इम्प्रेशन की बात करें तो देखते ही पसंद आ जाता है। इस तरह का इसका लुक दिया हुआ है, एकदम हाई क्लास का लुक दिया हुआ है। दिखने में तो एक नंबर दिखता है, Third AC से अच्छा ही दिखता है, मगर इसमें कुछ खामियां भी हैं। वीडियो में बने रहे, आपको मैं बताता हूं। अब सीट देखिए, ये आपको सीट जब आप वहाँ पर छः लोग बैठते हैं, अगर आमने सामने बैठेंगे तो आपका जो पैर का जो घुटना है ना, वो पैर का घुटना एक दूसरे से लड़, लड़ेगा, ठीक है। और जो मिडल बर्थ है, मिडल बर्थ में अगर आप लेटेंगे तो ऐसा लग रहा है कि जो ऊपर वाली सीट है वो आपके मुंह पे ही आएगी। और ऊपर जब लेटेंगे तो ट्रेन की जो छत है वो, वो तुम्हारे मुंह पे ही रहेगी। मतलब बहुत ही कम स्पेस इसमें दी गई है। इसकी मेन वजह ये है कि इसमें ग्यारह सीट ज़्यादा है Third AC से। ग्यारह सीट एडजस्ट करना एक ही coach में, और coach की साइज़ एक ही, एक ही, एक ही बराबर है। coach की जो साइज़ है एक ही बराबर रखी गई है ना, coach को बड़ा थोड़ी ना किया गया है। तो उसमें एडजस्ट किया गया करने के लिए तो सीट में जो स्पेस है बहुत ही ना के बराबर है। खाली इंटीरियर ही बहुत अच्छा है। इसके मुकाबले में जो Third AC है उसमें बहत्तर सीट दी गई है और काफ़ी आरामदेह है। बहुत ज़्यादा ही आरामदेह नहीं है। अगर बहुत ही ज़्यादा आरामदेह चाहिए तो सेकंड एसी में जाइए। सेकंड एसी में मिडल बर्थ नहीं रहती है, उसकी वजह से स्पेस अच्छी खासी मिल जाती है। अगर आप थर्ड इकोनॉमिक्स coach में जर्नी कर रहे हैं तो आप साइड लोअर साइड अपर की सीट लें तो वो आपके लिए बेस्ट सीट है। अब बाकी अगर पाँच छः लोग बैठते हैं वहाँ पर आपने सीट ली है तो आपके लिए बेस्ट सीट नहीं है, ठीक है। बाकी आप कभी जर्नी नहीं किए हैं तो आप जर्नी करें, इतना भी ख़राब नहीं है, मगर आपको जर्नी करना तो एक बार जर्नी करके एक्सपीरियंस लें ज़रूर उसका। मगर आपको साइड लोअर और साइड अपर की सीट मिल जाए तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा। और सेकंड Third AC की बात मैं बता रहा हूँ, Third AC coach के बारे में जो बता रहा हूँ उसमें तो इंटीरियर अपना पुराना ही जैसा है, सीट का जो प्राइस है वो आठ परसेंट ज़्यादा है इकोनॉमिक्स के मुकाबले, आठ परसेंट ज़्यादा है और आराम है उसमें। और इसका जो थ्री इकोनॉमिक्स कोच का जो टिकट प्राइस है वो आठ परसेंट कम है। समझ लीजिए अगर Third AC का अठारह सौ का टिकट है तो इसका सोलह से सोलह, साढ़े सोलह सौ का टिकट पड़ेगा। तो सौ डेढ़ सौ का फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। बाकी इसके अंदर हर एक सुविधा आपको मौजूद है। वॉश बेसिन में आपको हा, नल को हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप पैर से ऑपरेट कर सकते हैं। बाथरूम सेम टू सेम है, कोई उसमें चेंजेस नहीं है, जैसा Third AC में है वैसी थ्री इकोनॉमिक्स कोच में है। ठीक है, कोई फैसिलिटी बाकी नहीं है। बाकी यही फैसिलिटी, इंटीरियर इसका काफ़ी खूबसूरत है और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ज़्यादा बोलना भी बेकार है। चलिए, वीडियो अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए, लाइक कर दो, और अगर कुछ सवाल है तो कमेंट करिए, मैं आपको पाँच मिनट के अंदर रिप्लाई करूँगा।